बिसमिल्लाइरा रह्मान रहीं अस्लाम व्रेक्टम डियर श्टूडेंट्स कैसे हैं आप लोग प्रीविस लेक्चर में लोगों ने डिस्क्श किया था जणनियूटिक इंजिनरिंग के बारे में उसके बैसिक स्टैप्स के बारे में और आज नोग डिसक्ए करेंगे Achievement of Genetic Engineering कि Genetic Engineering में किस हद तक त्रक्वी कर ली है Genetic Engineering में Genetic Engineering को इस्तमाल करते हुए हम लोगोंने कितनी medicines बना ली है इसको इस तरह से हम लोग इस्तमाल कर सकते हैं तो genetic engineering के बचे हम लोगोंने आज कल के दौर में जैसा कि आपको पता है कि technology का दौर याई तो काफी हद तक जो है scientist ने इस फिल्ड में भी जो है त्रकी की है तो genetic engineers जो है उन्होंने बहुत सारे hormones याई जैसे कि growth hormones है उसके लाव़ वेंडिशन्स है इंसुलीन हो गई उसके लाव़ एंटिबायोटिक्स हैं वाइर वैक्सीन बगारा जो हैं वह भी इस तरह के से produce कर ली हैं तो सबसे पह Achievement Topic जो है हमारा main वह है Achievement of Achievements of Genetic Engineering तो बचे सबसे पहले हम लोग देख रहे हैंगे इंसुलीन किस तरह से बनाएगी तो इंसुलीन जो है यह बेक्टेरिया को इस्तमाल करते हुए बनाए गई है हम लोगोंने जीन का जो एक जीन है इंसुलीन का वो हम लोगोंने एक बेक्टेरिया के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया बेक्टेरिया के अंदर उसको लगाया तो बेक्टेरिया मल्टिप्लाय करने लग गए और जो है इंसुलीन जो है प्रड्यूस होगी इस तरह से अब उसके बाद है कि in 1977 हम लोगों ने एक growth hormone यानि कि genetic engineers ने एक growth hormone बनाया जो कि इंसानों की growth के लिए नशनुमा के लिए इस्तमान हुआ human growth hormone अब 1977 में human growth hormone बनाया गया जो कि आज तक जो है इंसानों की बढ़ोतरी के लिए उनकी जो है कद में इदाफे के लिए जो है यह इस्तमान किया जाता है उसके इलावा एक और हार्मोन जिसका नाम है थाइमोसिन थाइमोसिन हार्मोन भी इसी genetic engineering के जरिये से हम लोग उन्हें प्रड्यूस किया है जो काफी effective है फेपरों के और ब्रेन के यानि दमाग के cancer बगएरा में यह इस्तमाल होता है और यह भी genetically modified microorganisms उनके जरिये से बनाया गया है थाइमोसिन हार्मोन ठीक है जी उसके बाद है बीटा एंडॉर्फिन यह भी एक painkiller है जो के brain बनाता है लेकिन इसको भी हम लोगों ने genetic engineering techniques के जरिये से जो है synthetically इसको prepare कर लिया है और यह एक painkiller के तोर पर इस्तमाल होता है उसके इलावा genetic engineers ने vaccines vaccines जो है जैसे के हम लोगों आपको लोगों पहले भी पता है पुछे हम लोगों पहले discuss कर चुके हैं एंड वाले चेप्टर में के vaccines क्या है vaccines basically या तो उसी disease के नीम मुर्दा जानवर होते हैं या फिर मुकमल या निके dead जो है microorganisms होते हैं या germs होते हैं उसी disease के जो के host के इंदर inject किये जाते हैं तो उसे antibodies बनती है जो जिसम है उस disease के खिलाफ नेक्स्ट फूचर के लिए जो है resistance पैदा कर लेता है तो यह vaccines भी genetic engineers ने प्रिपेर की हैं जैसा कि केटल वगारा में एक मुखुर की बिमारी होती है mouth और mouth disease तो यह वाली food और mouth diseases उसको बोलते हैं मुखुर एक disease है आप लोगने आम सुना होगा तो उसके लिए यह vaccine त्यार की गई है उसके अलावा बहुत सारी vaccines हैं यानि के cattle के लिए एक तो vaccine हो जाएगी कि उनके mouth और mouth and food disease के लिए इसके इलावा Hepatitis B Hepatitis B के लिए भी जो है vaccine त्यार कर ली गई है जो के जैसे पीला यरकान भी हम लोग बोलते हैं तो Hepatitis B के लिए यह जो vaccine त्यार की गई है यह भी basically genetic engineering की तिकनीक को इस्तमाल करते हुए उसके इलावा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं इस तरह से genetic engineers ने इसके इलावा interferons है interferons basically antiviral proteins है जो के infected cells से मनाई जाती है और यह सबसे पहले 1980 में जो है interferon जो है वो produce किये गए थे genetic engineering को इस्तमाल करते हुए हम लोगों ने बनाये थे इसके इलावा एक enzyme जिसका नाम है यूरो काइनेज एक ऐसा enzyme है जिसको हम लोग blood clotting को dissolve करने के लिए यानि के जो खून के लोथरे बन जाते हैं जिसम के अंदर तो उसको dissolve करने को इसको हल करने के लिए हम लोग इस enzyme को body के अंदर inject करते हैं यानि कि यूरो काइनेज का काम क्या है यह dissolve करते है blood clots को उसके इलावा यह भी genetic engineering से ही हम लोगों ने synthetically त्यार किया है उसके बाद हमारे पास बहुत सारी diseases है जो के नसर दर नसल चलती है यानि एक नसल में एक बिमारी थी माँबाप के अंदर रिव बिमारी थी तो वो उसकी उलाद के अंदर भी मौजूद होती है तो ऐसी genetic diseases को हम लोगों ने genetic engineering के जरिये से ही आज कर इसका treatment चल रहा है तो इसमें क्या किया जाता है कि जो parental cells होते हैं उनकी human egg cells को उनके अंदर ही जो genes है उनको जो change कर दिया जाता है कि अगर कोई defective gene है तो उसको खतम कर दिया जाता है और उसकी जगा पे एक normal gene है उसको लगा दिया जाता है यानि अगर कोई defective gene है जैसे के hemophilia के अंदर होता है तो वहाँ पर जो defective gene है उसको खतम कर दिया जाता है उसके इलावा genetic techniques जो है बुखत सारी blood diseases यहनी खून की जो बीमारिया है जैसे के हमारे पास thalassemia हो गया thalassemia है इसके इलावा हमारे पास sickle cell anemia है यह सारी diseases जो है blood की खून की बीमारिया है तो इसमें जो है सिरफ पूरी body के अंदर single cell जो है वो defect होता है यानि कि single cell defect होता है तो हम लोग क्या करते हैं कि genetic engineering के जरिये से यह defected जो जीन होता है उसको निकाल दिया जाता है जीन को खतम कर दिया जाता है तो जो next generation में यह disease नहीं होती उसके इलावा और normal genes अगर हम लोग ने इसको treat करना हो कि अगर किसी की body के अंदर growth हो रही है बिबी को यह problem है तो उसके genes खतम कर दिया जाते हैं defected होते हैं और उनके bone marrow के अंदर जो normal genes है उनको plant कर दिया जाता है उसके बाद है हमारे पास के genetic engineering ने जैने इंजिनरिंग के जरिये से बहुत सारे special plants ऐसे बना लिए गए हैं बहुत सारे ऐसे पौदे बना लिए गए हैं जो के nitrogen fixation का काम करते हैं यानि के वो nitrogen को directly atmosphere से fix कर सकते हैं nitrogen from atmosphere यानि कुछ ऐसे खास किसम के पौदे हैं जो के nitrogen को atmosphere से directly absorb कर लेते हैं वहना हम लोगों ने पहले पढ़ा था कि nitrogen fixation होती है जो के root needle से जरिये से bacteria के जरिये से जो है होती है लेकिन बहुत सारे जो हैं अब ऐसे plants बन चुके हैं genetic engineering की वज़ा से genetic engineering modifications की वज़ा से कि बहुत सारे plants ऐसे हैं जो atmosphere से directly nitrogen को absorb कर लेते हैं और utilize करते हैं तो बच्छे यह था आज का हमारा topic जिसमें हमने short सा पढ़ा है achievements of genetic engineering के बारे में और इन्शाला पिर मिलेंगे next lecture के साथ अला आफेर कर दो